नमस्कार, GORAKHPUR NEWS में आपका स्वागत है। मैं पूजा वर्मा। दो दशक में संतानवे फीसद पलायन का जिम्मेदार कौन? जिम्मेदार हैं तो कांग्रेस, सपा और बसपा के ये घडियाली आंसू क्यों? योगी सरकार प्रवासी श्रमिकों की सुरक्षित ससम्मान वापसी के साथ उनके रोजगार को लेकर भी फिक्रमंद। GORAKHPUR NEWS के लिए गिरीश पांडेय की प्रस्तुति। कोरोना के इस अभूतपूर्व संकट के दौरान प्रवासी श्रमिकों एवं कामगारों को लेकर राजनीति चरम पर है। एक ओर जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अगुवाई में लॉकडाउन के पहले चरण से ही श्रमिकों के ससम्मान और सुरक्षित वापसी के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं, वहीं कुछ दिनों से अपनी असली नकली बसों के जरिए कांग्रेस इस मुद्दे पर सरकार को घेरने की कोशिश कर रही है। सपा और बसपा कामोबेश यही काम ट्विटर पर कर रहे हैं। इस आरोप प्रत्यारोप में दीगर पलायन से जुड़ी समस्या का एक और पहलू भी है। क्या वजह है कि उत्तर प्रदेश के लोग इतनी बड़ी संख्या में घर परिवार नाते रिश्तेदार को छोड़ अपनी जवानी खपाने दूसरे प्रदेशों के बड़े शहरों में जाते हैं? आज़ादी के इतने वर्षों के बाद भी देश की सबसे उर्वर भूमि इंडो गैंगेटिक बेल्ट, गंगा, यमुना और घाघरा जैसी बड़ी नदियों, वैविध्यपूर्ण जलवायु और प्रचुर मानव संसाधन होने के बावजूद स्थानीय स्तर पर रोजगार के अवसर क्यों नहीं उपलब्ध हैं? इसके लिए दोषी कौन है? कुछ आंकड़ों से यह तस्वीर साफ हो जाएगी। उत्तर प्रदेश से पिछले दो दशकों में 20 से 29 वर्ष की उम्र के लोगों का पलायन संतानवे फीसद बढ़ गया है। यही किसी व्यक्ति की सर्वाधिक उत्पादक उम्र होती है। इसी उम्र में वह घर, परिवार, समाज, प्रदेश और देश को अपना सर्वश्रेष्ठ दे सकता है। त्रासदी यह है कि इसी समय अवधि में उत्तर प्रदेश से पलायन की यह दर पड़ोसी राज्य बिहार की तुलना में दुगुनी है। ये आंकड़े खेती बाड़ी से जुड़ी देश की सबसे बड़ी संस्था भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर के हैं। आईसीएआर द्वारा प्रकाशित research journal doubling farmer income strategy of Uttar Pradesh में इसका जिक्र है। गौर करने लायक है कि पिछले दो दशकों के दौरान प्रदेश में किनकी सत्ता थी, साथ ही आज़ादी के बाद प्रदेश में सर्वाधिक समय तक कौन सत्ता में रहा। हर कोई जानता है कि सर्वाधिक समय तक प्रदेश की सत्ता में कांग्रेस रही और पिछले दो दशकों में अधिकांश समय तक सपा और बसपा ही सत्ता पर काबिज रही। फिर भी अगर यहाँ से लोग रोजी रोटी की तलाश में बाहर जाते हैं तो इसका दोषी कौन? संबंधित दलों के प्रबुद्ध लोग जरूर इस आंकड़े से वाकिफ होंगे। अगर नहीं है तो ये उनके लिए शर्म की बात है। शर्त यह है कि अगर उनके पास शर्म बची हो। ऐसे में कोरोना के संकट के कारण महाराष्ट्र, पंजाब, दिल्ली और हरियाणा के बड़े शहरों में अपने सपनों को पूरा करने के लिए जो लोग गए हैं उनके संकट से भी ज़रूर वाकिफ होंगे। फिर पहले लॉकडाउन के समय से ही उनको इसका आभास क्यों नहीं हुआ?
क्यों वे शुतुरमुर्ग की तरह इस संकट को बढ़ने की प्रतीक्षा कर रहे थे? दिल्ली को छोड़ इनमें से सभी राज्यों में कांग्रेस सत्ता में साझेदार है। सवाल उठता है कि कांग्रेस ने जब तक, तब तक इंतजार किया जब प्रवासी सड़क पर आ गए। जेठ की तपती धूप में वे भूख प्यास से बेहाल होने लगे, सड़कों पर कुचल कर वे मरने लगे। क्या कांग्रेस अपनी राजनीतिक रोटी सेकने के लिए इसी समय की प्रतीक्षा कर रही थी? लॉकडाउन के पहले ही चरण में राजधानी और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में लाखों की संख्या में श्रमिक सड़क पर आ गए तो कांग्रेस सहित अन्य दल क्या कर रहे थे? कोटा और राजस्थान की समृद्धि में योगदान देने वाले हजारों बच्चों को उनके घर तक पहुंचाने के लिए कांग्रेस ने क्या किया? जब पानी सर के ऊपर से गुजर गया तो सोचा कि बहती गंगा में डुबकी लगाकर पुण्य कमा लिया जाए। आने वाले समय में जनता उनसे ये सवाल जरूर पूछेगी। जहां तक भाजपा, खास करके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की बात है, तो वह पहले दिन से ही वे प्रवासी मजदूरों से होने वाली इस समस्या और इससे उत्पन्न समस्याओं एवं चुनौतियों के प्रति संजीदा थे। दिल्ली और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र से अप्रैल के अंत में दिन रात एक कर चार दिनों में चार लाख से अधिक श्रमिकों की वापसी, कोटा से बारह हजार बच्चों और प्रयागराज से दस हजार बच्चों की वापसी इसका सबूत है। यही नहीं, अब तक एक हजार से अधिक ट्रेनों और बसों के जरिए करीब 22 लाख से अधिक लोगों की घर वापसी हो चुकी है, वह भी पूरी सुरक्षा और ससम्मान से। हर आने वालों को उनकी दक्षता के अनुसार वह स्थानीय स्तर पर रोजी रोटी की भी चिंता कर रहे हैं। बावजूद इसके इतनी घटिया राजनीति का कोई औचित्य नहीं है।